हेलो फ्रेंग्स आपका मेरे चैनल इंक्रेडेबल नेचर में स्वागत है आज का वीटियो दिल्ली के शांतिपद से है शांतिपद में एक गार्डेन है जिसका नाम इंडिया अफ्रिका फ्रेंड्सिप रोस गार्डेन है एंटर करते ही आपको आइस प्लांट देखने के लिए मिलेंगे इस गार्डेन में बहुत सारे गुलाब के पौधे लगे हैं और उनके नाम भी दिये गए हैं अगर आपको गुलाब बहुत पसंद है तो आप एक बार यहां पे ज़रूर विजिट करें राश्ट्रपति भवन में जितने गुलाब लगाए गए हैं उसे कही ज़्यादा वेराइटी यहां पे लगाए गई है प्लांट की बहुत अच्छी केरिंग की जाती है यहां की फ्लावर की साइज देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं अब देख सकते हैं गुलाब कितने अच्छे खिले हैं और प्लांट्स भी बहुत हेल्दी हैं कॉंट्री गर्ल हाइपरेटेट प्लांट है जहां पी दो कलर के फ्लावर लगे हुए हैं एक येलो और रेड और ये पिंक वाइट के इन गुलाबों के आकार बहुत बड़े हैं इस गुलाब का नाम सुप्रिया है यह वाइट और पिंक के सेट में है और बीच में थोड़ा येलो भी है फेड़ेड रोज एक्च्छल में थोड़े छोटे होते हैं पर यहां की फेड़ेड रोज एक्च्छल साइज से थोड़े बड़े हैं यहां रोजेस पिंक कलर में हैं यहां रोज का नाम आनर है और यह प्योर वाइट है यहां रोज पिंक और रेड में है यह पिंक कलर के रोज है इस रोज का नाम दीप परपल है क्योंकि यह परपल कलर के रोज है इस रोज का नाम बैटी बूब है और यह बहुत ही जादा ब्राइट रोज हैं यलो और रेड में इस रोज का नाम बॉनी का है यह पिंक कलर के रोज है और बहुत अच्छे से खिले हैं इस प्लाइट में एक ब्राइंच में बहुत सारे फ्लावर एक साथ खिलते हैं फूलों के वजन के कारण इनकी डालिया नीचे के तरफ जुकी हुई रहती हैं पिंक नॉक आउट यह गुलाब बाकी गुलाब से बहुत डिफ्रेंट हैं अंदर की तरफ पिंक कलर है और बाहर की तरफ वाइट कलर के हैं रोज एक्सलेंट यह रेड कलर के हैं और इनके कलर बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हैं डॉक्टर बीपी पाल यह पिंक कलर के रोज हैं डेली पोस्ट यह रेड कलर के रोज हैं बीपी पाल बीपी मैं प्यूट यह रेड बीपी ज़ बीपी हसीना इस रोज का नाम है एक्च्छल में ही यह बहुत जादा हसीन है यह पिंक कलर के हैं और एक ही ब्रांच में बहुत सारे फूल खिलते हैं इनके वेट के कारण यह डालिया नीचे के तरफ जुग जाती है यहां पर आपको ग्राफ्टिंग का बहुत अच्छा नमुना देखने को मिलेगा एक ही ब्रांच में मल्टिपल फ्लावर्स आए हैं लाइट पिंक पे डार्क पिंक की डिजाइन बनी है इसलिए ही यह दूसरे गुलाब से इनको अलग बनाती है यह एक फ्रेग्मेंटल रोज है और यहां पर बहुत अच्छी महक आ रही थी यह रोज बहुत इजिली ग्रो हो जाते है प्रेग्मेंटल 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 बनाती है अध्या है झाल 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 यह एक हाईवरिड ग्राफ्टेट प्लांट है एक ही ब्रांच में डिफरेंट कलर और डिफरेंट सेड के रोज लगे हुए हैं ऐसे ग्राफ्टेट प्लांट बहुत ही कम देखने को मिलते हैं यह प्लांट मैंने पहली बार देखा है वज़ प्लांट प्लांट हैं इंज़ किते हैं यह प्लांट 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 हैं झाल झाल यहां पर लाइन में रोज लगे हैं बहुत अच्छे खुस्पू आ रही थी झाल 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 आपको कौन सा गुलाब सबसे अच्छा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शेन में जरूर बताएं आज के वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए बाई फ्रेंट्स एंड टेक केर नमस्टे फ्रेंट्स